कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए रेप और हत्या के मामले को लेकर पूरा देश हरान है सीब्याई ने अस्पताल के पूर्व प्रिंस्पल संदीब घोश को लगतार पूस चार्ज के लिए बुला रही है सीब्याई को शक है कि अस्पताल के दिकारी इस घटना को दबाने की कोशिश कर रहे हैं अस्पताल के अंदर की एक तस्वीर से इस पूरे केस पर कई सवाल खड़े हो गए है सबसे बड़ा सवाल यही निकल कर आ रहा है कि क्या क्राइम सीन से छेड़ छाड़ हुई तस्वीर में देखा जा सकता है कि सेमिनार हॉल के कर्मियों और डॉक्तोरों से लेकर तमाम लोगों की भीड़ है यह तस्वीर अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है इसके बाद सवाल है कि इतने सारे लोगों को घटना स्थल पर जाने कैसे दिया गया इसके लावा यह भी आरोप लगाया जा रहा है कि घटना स्थल के सार्थ छेर छाड़ की गई है सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई के दोरान सी व्याई ने आरोप लगाया था कि सबूतों को नुकसान पहुचाया गया है और क्राइम सीन वैसा नहीं है जैसा कि यह मौकाय वर्दात के वक्त रहा होगा कोलकता पुलिस ने इन दावों को खारिच कर दिया था बलकि यह भी कहा गया है कि तस्वीर में दिख रहे सभी लोग उस वक्त वहां होने के लिए पूरी तरह ऑथोराइस थे और उनके पहचान कर ली गई है इस मामले को लेकर DCP Central इंडरा मुखर जी का भी बयान सामने आया है आये सुनते हैं उन्होंने क्या कहा We have seen that there is is one particular news channel which has shown a video and some pictures of the seminar hall which is the face of occurrence of this particular case and there it has been seen that inside the coordinate of area there are many people who are standing, talking and it is not clear that who are these people and it has been alleged that they are probably some people who are not supposed to be there and there has been some tampering of evidence. So we have taken some still from that video and I would like to show you that picture and we have been able to identify each and everybody who was there in this particular picture or who were present at this particular place. I hope you can see the cordon. Right behind the cordon is the dead body. The one in blue check here is OC Homicide from Kolkata Police. We have the videographer from the Detective Department. We have Learned Commissioner of Police here. Additional CP1 sir is here. OC Woman Grimant sir is here. Lady Officer from Tala PS is here. And Forensic Officials are also here. All are known to us and identified. There is also another picture and news of people. We have the witness doctor whom you can see has a stethoscope and is leaving soon after the inquest. We have FSL people, the fingerprint expert, the ACP of Detective Department, the videographer, Senior Officer of Initial CP1 and the forensic officials. So as you can see, this picture or the video that you may have seen, it basically is of a time when the inquest process was over. As you can see, that the lady doctor is leaving this particular place. So at no point in time, could anybody enter in this particular area who was not authorized or nobody entered who was not associated with the investigation process. Report की मुताबिक CBI जाच कर रही है कि आखिर ट्रेनी डॉक्टर का शफ मिलने के 40 मिनट बाद इस्थानिये पुलिस को क्यों सूचित किया गया? इतनी देरी क्यों की गई? कोलकता पुलिस की टाइम लाइन के अनुसार शफ सुभ साढ़े 9 बजे मिला और ताला पुलिस स्टेशन को सबसे पहले मौत की सूचना सुभे 10 बचकर 10 मिनट यानि की 40 मिनट की देरी से मिली कोलकता पुलिस की जाच टाइम लाइन के अनुसार इस्थानिये पुलिस शव मिलने के एक घंटे बाद घटना स्टल पर पहुची और इलाके को सुरक्षित कर लिया रिपोर्ट के मुताबिक CBI प्रिंसिपल संदीब गोस के कॉल डीटेल रिकॉर्ड को भी समिक्षा कर रही है ताकि यह पता लगा जा सके कि उन्होंने इस मामले में हस्त छेप किया था या नहीं दरसल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान केंद्री जाज एजनसी ने दावा किया था कि क्राइम सीन को बदल दिया गया था इसके अलावा पिर्द परिवार को गुम रहा किया गया था कि उनकी बेटी की मौत को आत्म हत्या की की रूप में पेश किया जा रहा है इसका जवाब देते हुए कोलकता पुलीस ने 30 अगस्त को कहा कि घटने स्तल प्रमौद सभी व्यक्तियों को जैसा कि तस्वीर में दिखाए गया है वहां उपस्तित रहने की पूरी अनूमती थी हुआ है खब